नमस्कार दोस्तों मैं हूँ धरम दूबे और आप देख रहे हैं हिंदिराश सल्वान खान का शो बिग बॉस एक बार फिट से शुरू होने जा रहा है हाली में एक्टर ने शो की शांदार लॉंचिंग भी की इसवार का शो बाकी सीजन के मुकाबले काफी जबरदस्त होने वाला है शो का फिनाले चार हफ्तों के अंदर हो जाएगा वहीं शो के कंटेंस्टेंट के तौर पर जहां देवो लीना भट्टा चारिया और सिधार शुकला के नाम कन्फम हो गए हैं वही चंकी पांडे, आदित नारायन और राजपाल यादो जैसे बड़े सैलेप्स के नाम इस शो में आने को लेकर सामने आ रहे हैं बिग बॉस 13 के अब तक जितने भी प्रोमो शेयर किये गए हैं उनमें सल्मान खान काफी हैंसम नजर आ रहे हैं वो कभी स्टेशन मास्टर के लोग में दिख़ जाते हैं तो कभी शेफ के तौर पर वैसे बिग बॉस के घर की जब भी बात होती है, तो सबसे पहले हम सल्मान खान या फिर शो के प्रतियोगियों के बारे में बात करते हैं लेकिन इस बार हम आपको बताने जा रहे हैं बिग बॉस के घर से जुड़ी दस ऐसी बातें जिनके बारे में शायद आप नहीं जानतें तो चलिए आपको बताते हैं बिग बॉस के घर से जुड़ी दस दिल्चस्प बातें पहला, बिग बॉस के घर में करीब 90 कैमरे हैं। दूसरा, बिग बॉस के पीछे की आवाज अतुल कुमार की है। तीसरा, हर हफते एक बार सफाई करने के लिए सफाई करमचारियों को काम पर रखा जाता है। चौथा, प्रतियोगियों को घर में इंटिमेट होनी की इजाज़त नहीं दी जाती है, लेकिन यदि ऐसा होता है तो उन सीन्स को एडिट कर दिया जाता है। पांचवा, प्रतियोगी घर में कोई भी ब्रैंडेट प्रोड़क्ट नहीं ला सकते हैं। चौथा, प्रतियोगी आमतोर पर सुभा जल्दी उठते हैं, उनका वेकप कॉल उस समय पर निर्भर करता है जब पिछली रात की शुटिंग खत्म हो हो। साथवा, यदि घर में कोई सामान खत्म हो जाता है, तो प्रतियोगी बिग बॉस से विशेश अनुरोद कर सकते हैं। आठवा, विकेंड का वार एपिसोड खास्तोर पर शनी वार और रविवार को ही शूट होता है। नवा, घर के बाहर की दिवारे एक तरह से कांच से बनी होती हैं। दसवा, घर में दो तरह के कैमरे लगाये गए हैं, रोबोट और ट्रेक। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल भी न भूलें। कुछ कहना चाते हैं, तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, देखते रहें हिंदी राश।